दोस्तों साथ मिलकर देखते हैं latest video.
American president Joe Biden जो हैं खुद चलकर आ रहे हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर के पास और जादू की जप्पी दे रहे हैं मोदी जी को।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर एक स्टेटमेंट आई है। वो पहुंचे हैं जापान जी सेवन समिट में शिरकत करने के लिए, इनवाइट किया गया और वहां पर उनको सर रेड कारपेट welcome दिया गया, रिसेप्शन दिया गया, welcome किया गया और बड़ी इसकी धूम मची हुई।
इमरान खान पाकिस्तान के खिलाफ अमरीकियों से मदद मांगने लगे।
मेरे पास आओ मेरे दोस्तों एक किस्सा सुनो।
इमरान खान की अमेरिका से मदद की अपील, इमरान खान की मुबैना ऑडियो सामने आ गई है।
एक दूसरे को सबक सिखाने के चक्कर में तमाम लाइंस क्रॉस की जा रही हैं, तो याद रखिए पाकिस्तान के साथ ये सब ना कीजिए।
और अगर कोई ये कहेगा कि अरे खान साहब आप तो जिंदा हैं, तो वो कहेंगे ये जीना भी कोई जीना है लल्लू।
इसकी रिफ्लेक्शन आपको नजर आ रही है जो उनको वहां पे मीडिया अटेंशन।
उन्होंने कहा जी पाकिस्तान से तभी बात हो सकती है जब टेररिज्म पे कंट्रोल किया जाए।
उनका स्टैंड ये है कि एक ही वक्त में जो है वो पीस टॉक और एक ही वक्त में दहशतगर्दी साथ साथ जो है वो नहीं चल सकते।
अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडेन जो हैं वो narendra modi जी के पास गए और रख के उनको जप्पी दी। जी हाँ, जादू की जप्पी।
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S P news ninety one में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री narendra modi जी और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन का एक वीडियो बहुत ही ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मैं आपको बता दूं शनिवार को हमारे प्रधानमंत्री जी जापान में हिरोशिमा में जापान के हिरोशिमा में बैठक में सम्मिलित हुई सम्मिलित हुए और मतलब जो बाइडेन ने हमारे प्रधानमंत्री जी को देखते ही भागकर गले लगा लिया। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा सोशल मीडिया पर जो है वायरल हो रहा है। और हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा कि दो हज़ार चौबीस में क्वाड क्वाड देशों का जो सम्मेलन है उसकी मेज़बानी करने में हमें खुशी होगी। कुछ इस तरीके के जो बात है वो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने रखी। अब जो बाइडन जो वर्ल्ड लीडर हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने भाग करके उन्हें गले लगा लिया। ये देख करके इस वीडियो को जो ये वायरल हो रही है ये पाकिस्तान पहुंची और पाकिस्तान वालों ने जब ये वीडियो देखी तो उनकी एक कह देते हैं कि जल गई, वह जलकर राख राख हो गई। इतना ज़्यादा मतलब उनको ये चीज़ हर्ट की क्योंकि उनके दिमाग में सिर्फ जहालत भरी हुई है। आपने अभी पीछे क्लिप में ये वीडियो देखा भी होगा किस तरीके से जो बाइडन ने हमारे प्रधानमंत्री जी को गले लगाया और संवेदना प्रकट की। तो आइए दोस्तों आगे इस वीडियो में pakistani media का रिएक्शन देखते हैं।
हम करेंगे narendra modi जी की, जो कि आजकल जी जापान में है और वहां पर जी सेवन समिट में गए हैं जाहिर है, लेकिन ये कर क्या रहे हैं?
जी, अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडेन जो हैं वो narendra modi जी के पास गए और रख के उनको जप्पी दी। जी हाँ, जादू की जप्पी, बिल्कुल मुन्ना भाई एम बी बी एस। हाँ जी, तो जादू की जप्पी तो दे दी आ, मोदी जी को और मोदी जी ने जो बाइडेन को। लेकिन पूछना ये था कि जब खान साहब थे तो ये चाचा जी फोन ही नहीं उठाते थे जो बाइडेन, मतलब अजीब इन्होंने तमाशा लगा के रखा था। और खान साहब बार बार कहते थे जी मेरा फोन उठा लो, लोगों से कहलवाते थे मेरा फोन उठा लो, वहाँ के सेनेटर्स को कहते थे फोन उठा लो, पाकिस्तानी कम्युनिटी से कहते थे कि जो बाइडेन से कह के फोन उठा ले, लेकिन मजाल है जो इन्होंने फोन उठाया। और अब यहाँ पर खुद चलकर आ रहे हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर के पास और जादू की जप्पी दे रहे हैं मोदी जी को। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है सब कुछ। लेकिन खैर मोदी जी जो हैं जी वो बिल्कुल जापान में हैं और जाते के साथ ही उन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान को याद किया और उन्होंने कहा जी पाकिस्तान से तभी बात हो सकती है जब टेररिज्म पे कंट्रोल किया जाए। Terror and talk can not go together, <laughs> ये वाला सेंटेंस मुझे बड़ा पसंद आता है। लेकिन बात सारी ये है कि जी टेरर पे तो टॉक हो सकती है ना, आप मतलब terror and talk can not go together, I can understand, लेकिन आ, आप मुझे ये बता दीजिए कि आप बैठ के उस पर बात तो कर सकते हैं ना, आप मतलब प्लान करते हैं कैसे रोका जाए इन, इन, ये जो यहाँ पे आ, बहुत सारे वो है ना नॉन स्टेट एक्टर्स जो हम बोलते हैं, तो उसके ऊपर बात हो सकती है, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए बात हो सकती है, और कई और दूसरी चीजें। और दूसरा ये कि हमारी एजेंसीज जो है वो कोशिश कर रही हैं, अब शुरू तो किया है उन्होंने, आप के पी के में देख लीजिए, आप टी टी पी को कंट्रोल करने के लिए और वहाँ पे कई ऑपरेशंस चल रहे हैं, तो वो भी न्यूज़ आ रही है और मेरा ख्याल है कि भारत भी उस न्यूज़ के ऊपर यकीनन नज़र बना के रखा होगा।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर एक स्टेटमेंट आई है, वो पहुंचे हैं जापान जी सेवन समिट में शिरकत करने के लिए, इनवाइट किया गया और वहां पर उनको सर रेड कारपेट welcome दिया गया, रिसेप्शन दिया गया, welcome किया गया और बड़ी इसकी धूम मची हुई है। और उसी के साथ उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से निकी एशिया में उनका एक इंटरव्यू पब्लिश हुआ है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के साथ हम बायलैटरल और नॉर्मल रिलेशंस रखना चाहते हैं, जैसे नेबरिंग कंट्रीज के बीच होते हैं, और कॉन्ड्यूसिव एनवायरनमेंट डिपेंड करता है पाकिस्तान पर, जो कि आप हालात वगैरह दहशतगर्दी चलती रहती है, वो उसकी उन्होंने बात की।
Thank you जी। ये <clears throat> जो मोदी साहब का ट्रिप है और उनकी जो स्टेटमेंट है, मैं उस हवाले से बड़ी डिस्कशन हो रही है इंटरनेशनल मीडिया में और इंटरनेशनल सर्कल्स में जो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन में इंटरेस्टेड हैं। तो पहली बात यह है कि जो उनको रेड कारपेट प्रोटोकॉल या जो एहतराम दिया गया है वो ज़ाहिर है आप जब एक मुल्क जो है वो इतने अरसे बाद एक इतने बड़े क्लब में शामिल हो रहा है, जो कि बुनियादी तौर पे दुनिया के मामलात को एक तरीके से कंट्रोल करने वाला क्लब है, तो उसकी अहमियत का वैसे भी जो है एक आप कोई किसी किस्म का प्रोटोकॉल दें या ना दें, वो ज़ाहिर है कहीं गुना कहीं दर्जे बढ़ जाती है अहमियत। तो उस हवाले से ज़ाहिर है कि इसमें जो है ये इसकी रिफ्लेक्शन आपको नज़र आ रही है, जो उनको वहाँ पे मीडिया अटेंशन <clears throat> या जो प्रोटोकॉल जो लोकल ऑफिशियल्स की तरफ से और इस तरह मिल रहा है। और तीसरा ये है कि जापान चूँकि बेसिकली इसको होस्ट कर रहा है, तो जापान के साथ ज़ाहिर है एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में है इस वक्त इंडिया, जो कि अल्टीमेटली एक international kind of strategic partnership है, जो साउथ चाइना सी और इंडो पैसिफिक और पैसिफिक सी में जहाँ के जापान एक बहुत बड़ा प्लेयर है। तो इस हवाले से ज़ाहिर है उनका भी एक फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने एक न्यूली फाउंड पार्टनर को जो है वो किस तरीके से एकोमोडेट करते हैं और उसको हाईलाइट करते हैं। तो इसलिए ये है कि ये सारी चीज़ें जो है ना, ये अब आपको इस तरह की खबरें अक्सर मिलेंगी। ये मैं काफ़ी अरसे से जिक्र कर रहा हूँ गुज़श्ता चार पाँच सालों से, कि जो कोई ख़बर नहीं रहेगी कि जी फ़लाँ फोरम पे इंडिया को ये प्रोटोकॉल मिल गया, फ़लाँ फोरम का इजलास इंडिया में हो गया, या किसी इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक फोरम पे या पॉलिटिकल फोरम पे जो है उनकी जो अहमियत है। क्योंकि वो मैंने पहले अर्ज़ की थी कि इंडिया जो है ना, एक सीलिंग जो होती है किसी भी मुल्क या पर्सन फॉर that purpose के आगे, उसको वो तोड़ चुका है और वो अब इस इंटरनेशनल इम्पॉर्टेंट जो क्लब है उसका मेंबर है। अब उसकी।
दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद आपके दिमाग में कोई ना कोई सवाल, कोई ना कोई जवाब जरूर आ रहा होगा, उसे आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। अगर आपका कोई विचार है तो आप उसे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। साथ ही मैं आपको बता दूं, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट किया है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि भविष्य में हम जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट कीजिएगा, मोटिवेशन प्रदान कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।